दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे। आइए कुछ नई बातें सीखते हैं आज के टॉपिक के साथ।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं संक्षेपण का स्वरूप पार्ट चार। संक्षेपण को लेकर के हम इससे पूर्व वीडियो बना चुके हैं और उन वीडियो के अंदर हमने संक्षेपण के अर्थ, उसकी परिभाषा, उसकी शैली, नियम, प्रकार, इन सबको लेकर के समझाने का प्रयास किया है। संक्षेपण अकादमिक रूप से भी एवं प्रतियोगी परीक्षाओं के अंदर भी पूछा जाता है और सिर्फ संक्षेपण बिंदु ही नहीं बल्कि संक्षेपण के माध्यम से दूसरे हिंदी के टॉपिकों को भी समझने में मदद मिलती है। तो आप इसे गंभीरता से पढ़िए और यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि सभी प्रकार की वीडियो आप आसानी से देख सकें, आप तक पहुंच सकें। तो आइए प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो। संक्षेपण के स्वरूप अथवा आत्मा को समझने के लिए हमें तुलनात्मक विधि का सहारा लेना होगा। संक्षेपण की प्रक्रिया से मिलते जुलते कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका सामान्य प्रयोग रचना में प्राय हुआ करता है, जैसे पैराफ्रेसिंग, अन्वय जिसे कहते हैं, समरी, सारांश कहते हैं इसे, सब्सटेंस, भावार्थ, प्योर पार्ट, आशय, गेस्ट, मुख्यार्थ, स्नॉप्सी, रूपरेखा इत्यादि। साधारण दृष्टि से शब्द समानार्थी हैं और इनके रूप एक जैसे मालूम होते हैं, किंतु इनके स्वरूप में सूक्ष्म अंतर है। इनके परस्पर भेदों आदि को जानकर ही हमें संक्षेपण के स्वरूप का सही ज्ञान हो सकता है। इनमें से कुछ के भेद इस प्रकार हैं, यानी कि बहुत सामान्य दृष्टि से देखें तो ये संक्षेप के ही भेद स्वरूप या उन जैसा ही दिखाई देता है।
संक्षेपण और सारांश, प्राइसिस एंड समरी। सारांश में केवल मुख्य तथ्य को अत्यंत संक्षेप में लिख दिया जाता है, जबकि संक्षेपण में सामान्यतः मूल की सभी बातें क्रमबद्धता के साथ उपस्थित की जाती है। तो दोनों में ये विशिष्ट अंतर है। संक्षेपण और सारांश का अनुपात क्रम से तीन अनुपात एक और दस अनुपात एक है, ये दोनों में दूसरा अंतर है। आशय और संक्षेप यानी कि पोरपोर्ट और पैरेसिस में, आशय में या तो संपूर्ण कथन का अथवा गूढ़ वाक्यों या पदों का स्पष्टीकरण रहता है, जबकि संक्षेपण में स्पष्टीकरण की गुंजाइश तनिक भी नहीं है। अन्वय और संक्षेपण, अन्वय में मूल के मुख्य और गौण भावों का समावेश होता है, जबकि संक्षेपण में केवल मुख्य भाव रहता है, गौण भावों को छांटकर बाहर निकाल दिया जाता है। भावार्थ और संक्षेपण, दोनों में भावों अथवा विचारों की संक्षिप्तता रहती है, किंतु भावार्थ में जहाँ लेखन की लंबाई चौड़ाई की अंतिम सीमा नहीं बांधी जा सकती, वहाँ संक्षेपण में यह आवश्यक है कि वह सामान्यतया मूल का एक तिहाई हो। यानी कि जब संक्षेपण और मूल में आंतरिक रूप से भी और बाह्यगत संरचनात्मक रूप से भी दोनों में अंतर नहीं दिखाई देगा तो क्या फ़र्क रह जाएगा, तो अंतर होना चाहिए उसमें। इसके अतिरिक्त भावार्थ में जहाँ मूल के मुख्य और गौण भावों का स्थान सुरक्षित है, वहाँ संक्षेपण में केवल मुख्य भाव ही रह सकता है, गौण नहीं। इसी तरह अन्य भेदों को भी समझना चाहिए। इन भेदों से यह स्पष्ट है कि संक्षेपण वस्तुतः एक स्वतंत्र रचना विधि है, जिसका उद्देश्य मूल अवतरण की सभी आवश्यक बातों को संक्षिप्त रूप में उपस्थित करना है और दूसरा इन बातों को इस ढंग से सजाकर प्रस्तुत करना है ताकि पढ़ने में सरलता, स्पष्टता, मौलिकता, एकता और संक्षिप्तता का बोध हो। संक्षेपण के उदाहरण से हम इस चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं। संक्षेपण वर्णनात्मक शैली, डिस्क्रिप्टिव स्टाइल। उदाहरण एक, ऋतुराज वसंत के आगमन से ही शीत का भयंकर प्रकोप भाग गया। पतझड़ में पश्चिम पवन ने जीर्ण शीर्ण पत्रों को गिराकर लता कुंजों पेड़ पौधों को स्वच्छ और निर्मल बना दिया। वृक्षों और लताओं के अंग में नूतन पत्तियों के प्रस्फुटन से यौवन की मादकता छा गई। कनेर, करवीर, मदार, पाटल इत्यादि पुष्पों की सुगंधित दिग दिगंत में अपनी मादकता का संचार करने लगी। ये सभी पुष्पों के नाम हैं।
न शीत की कठोरता, न ग्रीष्म का ताप, सम शीतोष्ण वातावरण में प्रत्येक प्राणी की नस नस में उत्फुल्लता और उमंग की लहरें उठ रही हैं। गेहूँ के सुनहले बालों से पवन स्पर्श के कारण रुंझुन का संगीत फूट रहा है। पत्तों के अधरों पर सोया हुआ संगीत मुखर हो गया है। पलाशवन अपनी अरुणिमा में फूला नहीं समाता है। ऋतुराज बसंत के सुशासन और सुव्यवस्था की छटा हर ओर दिखाई पड़ती है। कलियों की यौवन की अंगड़ाई भ्रमरों को आमंत्रण दे रही है। अशोक के अग्निवर्ण कोमल एवं नवीन पत्ते वायु के स्पर्श से तरंगित हो रहे हैं। शीतकाल के ठिठुरे अंगों में नई स्फूर्ति उमड़ रही है। वसंत के आगमन के साथ ही जैसे जीर्णता और पुरातन का प्रभाव तिरोहित हो गया है। प्रकृति के कण कण में नए जीवन का संचार हो गया है। आम्र मंजरियों की भीनी गंध और कोयल का पंचम आलाप, भ्रमरों का गुंजन और कलियों की चटक, वनों और उद्यानों के अंगों में शोभा का संचार, सब ऐसा लगता है जैसे जीवन में सुख ही सत्य है। आनंद के एक क्षण का मूल्य पूरे जीवन को अर्पित करके भी नहीं चुकाया जा सकता है। प्रकृति ने वसंत के आगमन पर अपने रूप को इतना संवारा है, अंग अंग को सजाया और रचा है कि उसकी शोभा का वर्णन असंभव है, उसकी उपमा नहीं दी जा सकती। ये एक मूल अवतरण है, इसको कम से कम समझने के लिए आपको दो या तीन बार पढ़ना चाहिए। पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा कि इसमें किस विषय को लेकर मुख्य रूप से बात हो रही है। प्रकृति है, वसंत है, फूल पत्ते हैं, तो ये सारी और अनेक उपमाएँ दी गई हैं इसमें, रूपक बनाए गए हैं, बहुत सुंदर वर्णन किया गया है। अब इस पूरे अवतरण का यदि हम संक्षेपण करें तो किस प्रकार होगा, कैसे होगा, वो हम आपको उदाहरण से समझा रहे हैं। इसका संक्षेपण कर रहे हैं, ये जो अवतरण हमने अभी पढ़ा उसके सा, आपके सामने। वसंत ऋतु की शोभा। सबसे पहले आप इसका शीर्षक चयन कीजिए। पूरा पढ़ लोगे तो अपने आप आपके मन में ये सवाल उठेगा किस एक विषय को लेकर के सारी बातें हो रही है। तो ये वसंत ऋतु की बात हो रही है। अब उस वसंत वसंत ऋतु की शोभा कह सकते हो, सिर्फ वसंत ऋतु भी कह सकते हो, या आपके मन में कोई और शीर्षक इसको लेकर के सूझ रहा है तो आप वो भी रख सकते हो। तो वसंत ऋतु के आते ही शीत की कठोरता जाती रही। पश्चिम के पवन ने वृक्षों के जीर्ण शीर्ण पत्ते गिरा दिए। वृक्षों और लताओं में नए पत्ते और रंग बिरंगे फूल निकल आए। उनकी सुगंधी से दिशाएँ गमक उठी। सुनहले बालों से युक्त गेहूँ के पौधे खेतों में हवा से झूमने लगे। प्राणियों की नस नस में उमंग की नई चेतना छा गई। आम की मंजरियों से सुगंध आने लगी। कोयल कूकने लगी, फूलों पर भोरे मंडराने लगे और कलियाँ खिलने लगी। प्रकृति में सर्वत्र नवजीवन का संचार हो उठा। अब देखिए यहाँ पर यह संक्षेपण पूरा हो गया। अब टिप्पणी के लिए हम ऊपर मूल संदर्भ में वस्तु सॉरी, वसंत ऋतु प्रकृति की शोभा का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है, यानी कि बढ़ा चढ़ा के उसको विशेष रूप से कुछ कुछ कहा गया है, जिसमें साहित्यिक लालित्य भरने की चेष्टा की गई है। संक्षेपण में हमने सभी व्यर्थ शब्दों व्यर्थ से तात्पर्य ऐसा है कि जिसमें संक्षेपण में आवश्यकता न हो जिनकी, बिना उन शब्दों के काम चल जाए, वो बात कहने से ही स्पष्ट हो जाए, इसलिए व्यर्थ है वो। अन्यथा वो बहुत उपयोगी शब्द हैं, बहुत साहित्यिक शब्द हैं। और वाक्यों को हटा दिया है और काम की बातों को उल्लेख कर दिया है। सीधी सादी भाषा में, उसमें कहीं भी लालित्य नहीं है भाषा में लक्षणा या व्यंजना का प्रयोग नहीं है, सरल सीधी भाषा में प्रयोग है, ताकि उसको सहज रूप से समझा जा सके। मूल वर्तमान काल में लिखा गया है, पर संक्षेपण में सारी बातें भूतकाल में लिखी गई हैं। सारांश यह है कि संक्षेपण की लेखन विधि अन्वय, सारांश, भावार्थ, आशय, मुख्यार्थ, आलेख, रूपरेखा इत्यादि से बिल्कुल भिन्न है, उनसे अलग है और यह अलग होने के कारण ही विशिष्ट है। क्योंकि इन सब की अपनी भी विशिष्टता है, लेकिन यह हम संक्षेपण की बात कर रहे हैं तो उसको प्रमुखता देते हुए उसकी विशिष्टता बता रहे हैं, उसकी उपयोगिता बता रहे हैं। जिस संदर्भ का संक्षेपण लिखना हो उसे सावधानी से पढ़ लिया जाए और उसके भावार्थ तथा विषय को अच्छी तरह समझने की चेष्टा की जाए। संभव है कि एक बार पढ़ने से कुछ भाव स्पष्ट न हो, अतः उसे दोबारा तिबारा पढ़ा जाए और उसके महत्वपूर्ण अंशों को रेखांकित किया जाए। अब इन महत्वपूर्ण अंशों के आधार पर एक संक्षिप्त प्रारूप तैयार किया जाए। इसे सामान्यतः मूल संदर्भ की एक तिहाई के बराबर होना चाहिए। यदि कहीं कुछ अस्पष्टता रह जाए तो फिर तीसरी बार इस दृष्टि से मूल प्रारूप को पढ़ा जाए कि कहीं भूल से कोई आवश्यक बात छूट तो न गई हो। अंतिम रूप से जब संक्षेपण तैयार हो जाए तब उसका एक उपयुक्त किंतु छोटा सा शीर्षक भी दे दिया जाए। अंत में समस्त संक्षेपण को इस दृष्टि से एक बार फिर पढ़ लिया जाए कि भाषा में प्रवाह कहीं विच्छिन्न तो नहीं हुआ या क्रम तो भंग नहीं हुआ। यदि कहीं भाषा शिथिल हो गई हो या कोई शब्द उपयुक्त नहीं जचता हो तो उसमें सुधार कर दिया जाए। यानी कि एक बार हम जब दो तीन बार उस मूल को पढ़ लें, उसके बाद शीर्षक हमारी समझ में आ जाएगा, मुख्य बातों को हम रेखांकित कर लेंगे, उसके बाद उनको हम लिखेंगे और ये देखेंगे कहीं ऐसे शब्दों का, ऐसे वाक्यों का प्रयोग तो नहीं है जिनका, जिनकी पुनरावृत्ति हो रही हो, दोहराव हो रहा हो, या फिर ये देखेंगे कुछ ऐसी बात तो नहीं छूट गई हो जो कि मूल में हो और यहाँ न आई हो। और इन सब चीज़ों को देखते हुए हम एक संक्षेपण का बहुत ही सार, संक्षिप्त और सरल रूप सरल रूप प्रस्तुत करेंगे, जिससे कि वास्तव में मूल को पढ़ने की आवश्यकता न हो, संक्षेपण से ही चीज़ें समझ जाएँ कि ये मूल अवतरण ये है। तो इस तरह से मूल अवतरण से संक्षेपण कर सकते हैं एक शीर्षक के साथ में। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाभान्वित होगी। यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके मन में कोई सवाल, कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें बताइए, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।